प्रवाइब चलो बच्चों कंटिन्यू करते हैं पैटन नमबर सेवन ठीक है पैटन नमबर सेवन जो है वो फिर से वही है लेफ्ट एंड साइड वाले ट्राइंगल है इधर की तरफ वाले ट्राइंगल है बस थोड़ा सा चेंज यह है कि इन्वर्टेड है इस बार पिछली ओर प्रवार जो बना था वो कुछ इस तरीकी का बना था ऐसे करके सीधा-सीधा ट्राइंगल बना था अपकी देखो इन्वर्टेड है आपकी ट्राइंगि इन्वर्ट कर दिया बस कंडिशन वही है यहां पे भी स्पेसेज थी यहां पे भी स्पेसेज होंगी यह देखते हैं जरा सेम वही कॉंसेट है लूप हम फिर से वही लगाएंगे आई और जे का और देखेंगे कैसे करेंगे भई देख हुल टूइए इकल टू री आई प्लस प्लस आइज गसे गच्छी फिर से वही वाला लूप है यह फिर से वही वाली कंडिशन ने जो हम पैटन नंबर 1 में सीक चुके हैं एड रिकीट हम पैटन नंबर 1 में यह और इस अब कीज़ काम कर चुके फिर से बताने साथ वायों में क्या कोंसेट है कि मिले को यहां पर लुव बार प्रिंटिंग करनी है Aaron कि सर निये श्ब तरह कि इसका मतलब क्या है जो हम को है इसके हिसाब से जो पेटन चल रहा हूँ जो मैं कि पिछले पिछले वाले पैटन में भात कर चुका हूं में भाई जब i की value 1 होगी तो j चलता है 1, 2, 3, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है, अब इसके अंदर concept क्या है, हर i की value के लिए j तीन बार चलने वाला है, इस तरीके से, i1 होगा j123, i2 होगा j123, i3 होगा j123, ठीक है, मुझे ये देखना है, कि जैसे for example, जब मैं ये row के लिए है, फिर से बता देता हूँ, ये columns के लिए है, ठीक है, और यहाँ पर जब मैं आता हूँ, या इसको जगर में देखू, प्रिंट करके तो कुछ इस तरीकी के printing i और j की हम करवा सकते हैं, भाई देखो, 1, 1 चला, फिर 1, 2 चला, फिर 1, 3 चला, सिमिलरली, 2, 1 चला, 2, 2 चला, और 2, 3 चला, फिर 3, 1 चला, 3, 2 चला, और 3, 3 चला, exactly इसी के बराबर है, अब हमें ये देखना है कि कहां कहां में space मिल सकती है, देखो भई, हमें इस जगा पे, इस जगा पे और इस जगा पे space चाहिए, यही तीन दो जगा हैं, बाकी पे हमें x चाहिए, इस पे कै कैसे काम किया जाए, पिछली बार में हमें किसी और तरीके ते चाहिए था, इस बार हमें किसी और तरीके ते चाहिए, ठीक है, हमें ये concept कैसे build करेंगे, सोचो i और j की इन ही values में, जैसे पिछली बार में ने i plus j less than equal to 3 करके काम करा लिया था, यहां पे हम क्या ऐसा logic लगा स है कि अगर तुम इसको ध्यान से देखो loop को, तो यार जब i और j का comparison करोगे, इसमें थोड़ा तो और हलका है, i और j का comparison करोगे, तो इन तीन values में i जो है, वो j से बड़ा है, बाकियों में नहीं है, देखो ध्यान से, यहां पे i j से बड़ा है, यहां पे i j से बड़ा है, यह सारी की सारी जो पहली values हैं, यह i की हैं और जो दूसरी values हैं यह जे की हैं, यह सी तरीके से चल रहा है ना, ठीक है, अब यहां पे जब हम 2, 1 पे आएंगे, तो देखो i value बड़ी है, 3, 1 पे फिर i value बड़ी है, 3, 2 पे फिर i value बड़ी है, यहां पे तो देखो बराबर हो एसो पी स्पेस मैंने स्पेस प्रेंट करा दी एल्स एसो पी सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रेंट एक्स खतम धास इट फिनिश इतना ही करना था देखो भई अब इसके अंदर को तुम ध्यान से देखोगे तो जब यह अंदर आएगा तो इस जगह पर देखो भई पहली इसे बार में चला 1, 1, 1, 2, 1, 3 इन में से किसी में भी I जो है वो जे से बढ़ा नहीं है तो वो X, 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 X Print कर देगा एल्स में चला जाएगा एक्स, X, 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 Print कर देगा दुबारा में फिर जब जाएगा I की वैल्यू कर देगा जे 1, 2, 3 होगा तो जैसे ही जब 2, 1 आएगा त तो वो पहले बाले में नहीं जाएगा, एल्स में चला जाएगा, X स्प्रिंट करतेगा, यह मिल जाएगा, यहाँ पे भी X स्प्रिंट करतेगा, फिर से space, space, X स्प्रिंट करतेगा, simple सा लॉजिक है, बाह समझारी है, understandable है, देखो बई, अगर हम दूसरे बाले पैटरिन की तर पर 2 चल रहा है फिर 3 चल रहा है वह अंदर जाएगा जहां जहां पर उसको X प्रिंट करना था पहली बार में इस जगह पर उसको X प्रिंट करना था तो 11 12 13 पर वो simple जो है X X X प्रिंट करेगा अब X के जगह पर यहां पर I I I print कर देगा अब तो 12 12 प्रिंट करेंगा यहां तो चीज़ अगर मैं इसके अन्दर उल्पाյ रिंगल बनाना चाहते हूं तो वही सेम कॉंसेट पिछली बार जो मैंने बताया ता पिछले वाले जो पैटन पर नमबर शिक्स में एक्स और स्पेस आड़ गरूंगा मेरा यह वाला पैटर्न आ जाए सिंपल है करके देख लेना इसको ट्रा है फिर आगे बढ़ते हैं इस वाले पैटर्न की तरफ इस वाले पैटर्न में ऐसा क्या खास करेंगे सब कुछ सेम रखने वाले हैं ठीक है सब कुछ सेम रखने वाले कोई आसा खास चेंज नहीं करेंगे बस जहां हमें प्रिंटिंग करनी है उसके लिए हम फिर से पिछले वाले कोड की तरह एक काउंटर ले लेंगे इसकी वैल्य value 1 है मैं बार-बार इसके value यहां पे बाद न है इस बार इस picture 1 करण I मुझे अंदर में यहां पे loop में लगाने की बाओ उसके बाद मुझे तो यहां पे सिर्फ CTR प्लस प्लस लिख दिना है अपने आप से मेरे पास यह वाला ट्राइंगल प्रिंट होके आ जाएगा कैसे आ जाएगा देखो भई स्पेस तो अपना उसी साफ से प्रिंट करने वाला है एक्स जहां जांगे करने वाला वो देखो बई सीटीर की वैल्यू कितनी होगी यहां पर आई सबसे पहले सीटीर की वैल्यू वन हो चुकी है और मैं इसको बार बार वन नहीं कर रहा हूं ठीक है तो यानि कि अंदर गया आई की वैल्यू बन जे वन टू थरी पे यह तीनों चुकी है और फिर जाएगा और फिर फाइफ प्रेंट करतेगा फिर फाइफ प्र रेंट करतेगा इस तरीके से यह साम करने वाला है ठीक है बई सिंपल हमारे पास सिर्फ इतना सा काम करने से हमारे पास ये वाला भी पैटर्न आ गया कि I am thinking कि यह understandable है और कोशिश करी है कि आसान मना के सम्झाओं नहीं समझ में आया है तो प्लीज कमेंट I will try to help more and hope that helps सबस्क्राव धितना इतना गास